राधे राधे फ्रेंड्स, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि रक्षाबंधन का त्यौहार सावन मास की पूर्णिमा तिथि को मनाया जाता है, लेकिन 2023 में रक्षाबंधन को लेकर सबके मन में यह संदेह है कि इस साल रक्षाबंधन 30 अगस्त को होगा या 31 को, क्योंकि पूर्णिमा दो दिन है। पूर्णिमा तिथि की शुरुआत सुबह 30 अगस्त को दस बजकर अंठावन मिनट से शुरू होगा और इस तिथि का समापन 31 अगस्त को सुबह सात बजकर पाँच मिनट पर होगा। तो चलिए हम जान लेते हैं कि राखी बांधने का सही समय और दिन कौन सा रहेगा और भद्रा कब से कब तक रहेगा, क्योंकि भद्रा में राखी बांधना शास्त्रों के अनुसार अशुभ बताया गया है। ऐसा कहा जाता है कि रावण की बहन ने रावण को भद्रा में ही राखी बांधी थी, इससे उनका सर्वनाश साल भर के अंदर ही हो गया और उनकी मृत्यु भी हो गई। इसलिए भद्रा में राखी बांधना अशुभ माना जाता है। रक्षाबंधन का त्यौहार बहुत दिनों से चला आ रहा है। ऐसा माना जाता है कि रक्षाबंधन का त्यौहार लक्ष्मी जी से शुरुआत हुआ था। लक्ष्मी जी ने राजा बलि के कलाई पर राखी बांधकर उपहार स्वरूप भगवान विष्णु को मांगकर राजा बलि से भगवान को मुक्त कराया था। भद्रा की शुरुआत 30 अगस्त को सुबह से होगा और रात नौ बजकर दो मिनट तक रहेगा। इसलिए इस समय रक्षाबंधन का त्यौहार मनाना अशुभ माना जाएगा। नौ बजकर दो मिनट के बाद से लेकर सात बजकर पाँच मिनट तक राखी बांधने का अति शुभ मुहूर्त है। इस समय आप सभी राखी बाँध सकते हैं। बहन को अपने भाई की कलाई पर राखी बांधने से पहले उन्हें एक थाली सजानी चाहिए, जिसमें अक्षत, चंदन, रोली, मौली, राखी, मिठाई आदि रखकर पहले उसे भगवान के चरणों में समर्पित करनी चाहिए और अपने भाई की सुख समृद्धि और लंबी आयु की प्रार्थना करनी चाहिए। तत्पश्चात भाई को राखी बांधनी चाहिए। भाई बहन का बहुत ही पवित्र त्यौहार रक्षाबंधन को माना जाता है। इस दिन बहन भाई को राखी बांधती है और भाई अपनी बहन की रक्षा करने का प्रण लेता है। फ्रेंड्स, हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और सब्सक्राइब करना नहीं भूले। राधे राधे।